नमस्कार आदाब। आपका मेरी अपनी महफिल्म है एक बार पिर्सु अगत प्रस्टक्बाल है। आज एक बार फिर मैं आपको साधा ससन मंटो के अफसाने की उस सीरीज का जिसमें बीवी और शोहर की नोग जोग के अफसाने हैं एक और अफसाना सुना रहा हूँ जिसका उन्वान है हजामत। मेरी तो आपने जिन्दगी हराम कर दिये। खुदा करे मैं मर जाओं। अपने मरने के दुआएं क्यों मांगती रो। मैं बर जाओ तो सारा किस्टा पाक हो जाएगा। कहो तो मैं अभी खुदकुशी करने के लिए तैयार हूँ। यहाँ पासी अफिम का ठेका है। एक तोला अफिम काफी होगी। जाओ। सोचते क्या हो। जाता हूँ। तुम उठो और मुझे मालूम नहीं एक तोला अफिम कितने में आती है। तुमुझे अंदाजन दस रुपे दे दो। दस रुपे? हाँ भई। अपनी जान गवानी है। दस रुपे जादा तो नहीं। मैं नहीं दे सकती। जरूर आपको अफिम खाके ही वालना है। संखिया भी हो सकता है। कितने में आईगी। मालो नहीं। मैंने आज तक कभी घाया नहीं। आपको हर चीज का इल्म है। बढते कुँ है? बना तुम मुझे रहि हो। भला मुझे जहरों की दिमत के मुटालिक क्या इल्म हो सकता है? आपको हर知 इज का इल्म है। तुम्हारे मुतालिकों में अभी तक कुछ भी जानना सका, इसलिए है कि आपने मेरे मुतालिक कभी सोचा ही नहीं, यह सरीयन तुम्हारी ज्यात्ती है, पांच बरस हो गया, तुम इन में से कोई ऐसा दिन पेश करो जब मैंने तुम्हारे मुतालिक ना सोचा हो, हटाईए, इन पांच बरसों के जितने दिन होते हैं, उनमें आप मुझसे यही खुराफात कहते रहें, तुम हकीकत को खुराफात कहती हो, मैं आप क्या कहूँ, जो कहना चाहते हैं, कह डालिये, आपकी जबान में लगामी कहा है, फिर तुमने बजबानी शुरू कर दी, बजबान त आप, रुक क्यों गई हो, जो कहना चाहती हो, कह दो, मैं कुछ कहना नहीं चाहती, आप से कोई क्या कहे, आप तो ये चाहते हैं, कि आदमी को तकलीफ पहुँचे, लेकिन वो उफ भी ना करे, मैं तो ऐसे जिन्दगी से घबरा गई, तुम चाहती क्या हो, ये भी तो पता चले, मैं कुछ नहीं चाहती, फिर ये गिरे शिक पे क्या मानी रखते हैं, इनके मानी आप बखो भी समझते हैं, अंजान क्यों बनते हैं, इन गिरे शिकों के पीछे कोई बात तो होगी, क्या, मैं क्या जानू, ये अजीब मनतिक है, खुदी फारती हो, खुदी रफू कर किया, जो सही बात है, इसको बताती क्यों नहीं, मेरी समझ में नहीं आता कि ये हर रोज के छगड़े हमें कहा ले जाएंगे, जहन्नू में, अब वहां भी तुम्हारा साथ होगा, मैं तो वहां बिलकुल नहीं जाओंगी, तो कहा होगी तुम, मुझे मालूम नहीं, तुम से बड़ी बात मेरी महबत है, जिसका ऐसास तुम्हें अभी तक नहीं हुआ, मेरी समझ में नहीं आता, या मैंने इसके इजार में बखिल किया है, या तुम में वो हिस नहीं, जो इस जजबे को पैचान सके, असल में बेहिस तो आप हैं, कैसे, ये भी कोई बात है, इन पा ऐसी महबत पर क्या आदमी तंगा जाए, महबत से कौन तंगा सकता है, मेरी मिशाल मौजूद है, इसका मतलब ये है कि तुमने इक्रार किया है, क्या मैं तुमसे महबत करता हूँ, मैंने कब इक्रार किया है, ये इक्रार ही था, होगा, होगा नहीं था, वेकि तुम मानोग कि नहीं इसके जिद्दी हो मेरे समझ में नहीं आता कि और दों की नफसियात क्या हैं जब उन से प्यार किया जाए तो घबरा जाती है और जब उन से जरह बेतना ही बढ़ती जाए तो बरहम हो जाती है महस बक्वास है इसलिए कि ये प्रखुलूस खाविन की जबान से निकलिए है अटाईए आपका खुलूस में देख चुकी हो जब देख चुकी हो तो एमान क्यों नहीं लाती हो मुझे तंग ना कीजिए मेरी तबियत खराब है मुझे कोई चीज अच्छी नहीं लगती अपने को भी अच्छा नहीं समझती है खुदा की यह अजीब बात है कि तुम्हें सब कुछ मालूम होता है मगर तुम्हें मालूम नहीं होता है यह कैसे सिलसिला है तुम साफ अलवास में यह क्यों नहीं कह देती हैं कि तुम मुझसे नफरत करती हूं तो सुन लीजे मैं आपसे नफरत करती हूं मुझे यह सुनकर बड़ा मैंने तुम्हारी हर आसाईश का खयाल रखा है किस बात कर आप अकल्बंद हैं खुद समझी है मैं क्यूं बता हूं को इशारा तो कर दो मैं ऐसी इशारा बाजिया नहीं जानती तुमने ऐसी गुफ्तु कहां से सीखिये आपसे मुझसे मुझे है कि ये इलजाम तुमने मुझे पर क्यों लगा है आप पर तो हर इलजाम लग सकता है मिसाल के तोर पर मैं आपको मिसाल नहीं दे सकती है खुद आके लिए गुफ्तु कुबंद कीजिए मैं तंग आ गई हूं बस मैंने कही दिया है कि मुझे क्या या लाबेरी मुझे ज़्यादा तंग नंग कीजिए मेरा जी चाहता है अपने सर के बाल नोचना शुरू कर दो मेरा सर मौजूद है तुम इसके बाल बड़े शौक से नोच सकती हो आपको तो अपने बाल बड़े अजीज है जिए इनसान को अपनी हर चीज रजीज होती है लेकिन मर्दों के सर पर बालों के चट्टे भिड़ों के चट्टे मालूब होते हैं आप मालूब नहीं बाल कटवाने से क्यों परेज करते हैं मैं परेजी याद नहीं हूँ इसकलर जूट अभी पर्सों आपने मुझसे कहा कि आपने एक पार्टी में शराब पीती है लाहॉल वला मैंनल फिर्स शेरी का एक ग्लास पीया था वो क्या वला होती है बड़ी बेजरर्द किस्म की चीज़ है तुम्हारी बदजबानिया कहीं मुझे बदजबान ना बना दे जैसे आप बदजबान नहीं हैं बदजबान तुम्हारा बाप था जानती हो वो हर बात में मुगलजाद बखता था मैं कहती हूं मेरे बाप के मुतालिक मेरे बरूम बाप के मुतालिक कुछ ना कही है आप बड़े वाहियात होते जा रहे हैं वाहियात कैसे होता जा रहा हूं मैं रिजानती है जानने के बगएर तुमने ये फत्वा कैसे आयत किया मैं ये पूछना चाहती हूं कि आपने इत किसी बात थी जिसको तुमने बतंगर बना दिया मैं जा रहा हूं कहां बस जा रहा हूं खुदा के लिए मुझे बता दीजिए मैं खुदकुशी कर लूँगे मैं नुसरत हेर कटिंग सलून जा रहा हूं